हर्यों श्री राम अंभध्या माजनाव अभिजित जादव मी गुराई उपास ना केंद्रत लाहे तो आज मी तुम्हाला माजा आयुशा मदे दो अनुभाव वाला मंजे सुरुवातीला जया मी बापुन कड़े आयला सुरुवात के लिए करते हैं अध्या माजाए अध्यात्म होता टैचा माजा इन्टरेस्टे आया डिश यह झा। अगिवाई गुष्टी वाचा तो बराश्य गोष्टी मंजे त्यावेला वायराग्या हे ते वन मुझात अध्यात में दस्ता तुकरमनी संगीत लेगे वापुनी संगीत लेगे ते अध्यात में माझा निदर्शनास आलास नहोता मी पुरुणापणे नकोत्या दिशनी सालो होतो और अचनक मदे माला कलड़ापन नहीं कि मी ते उठे जाओन मंजे वायराग्या वरूद मी कदी मृत्यू समषाहन और या सगया गोष्टित मदे अड़कून मी अपमृत्यू यहा एका भीती मदे अड़कून पढ़लो होतो त्याक भीती मदे मी इतका काई अड़कलो होतो त्याक भीती मने भिक्षा मी मनिन की अशवाटाई के अपले जीवनास उद्देश्य काया अड़कून मी आपले इप्रेशन कंपलीटली बट्टी कौनला इस माहित होतो है इन फेक्ट मी पहली अनुए में शेयर करतो है घरा अर्णा थे उनदेशा हैं करने सांगेत कर दो मैं आपले एक टास माझा विचारंद माधि असाईच वमेशा घप्प असाईच और अतिश शान्त असाईच बागी सर्वा रूटीन सालु असाईच बट कुठे तरी तो विचार सतत चालु असाईच यह चापुडे का है अनि ह करत अस्ताना मी बरेश्या लोकांशी बोल्लो पंड माला कई उत्तरब मिलत न होती एक ओफिस मदे अस्ताना माझा एक मित्र माला भिटला तो विराड उपासना गेंद्रत होता तो माला मतला किछा लापन मितुला जाओ या बापुन कड़े तया वेला मी उपवास वगरे करा यह सगे विचार पन मना थोते अणि असाद स्फक्तमी तया मित्रबोरो वर गेलो गुरुवरी आलो गुरुवरी आलो तर तिते ही थोड़ा मंजे में मतला रे स्वता ता शाहन पणा मिरुवद होतो यह काय ते काय कशा सटी यह उड़ा शे बरेश्य नेगेटिव प्रश् अलो होता बापुन सा अनि त्या प्रवचा नाम ते वास वटला कि आरे हाक मानुस काही तरी वेगला है जे पंकाय बोलतो है खरस काही तरी मंजे वेगला है आणि मी आएकला मी जोपलो उटलो तिक त्रवचा नामदे पन ठोड़ा वास आठी पन मी आएकला ते माला पूप गर्दी होती बापुन सा दर्शन चालू होता मी तिथे पन अले है काय सर्वास ते और अरण खर जाता है पन जेवा बापुनकड न बगुन मी बाहर आलो तो अचानक मादे तयाला हेपन मेटला कि आरे देव असेल तया अचा बेक्षा वेगला नाचे तो एकंदरी तया निवनगंडा सोबत पन जगत होतो कि मला मंझे अपमृत्यू भय मंझे हैचा कही ही रिलेशन न होता कि ना मला कुटलया भटा नी सांगीत लोता ना कुटलया ब्रह्मान नी सांगीत लोता पत्री के वरून कि वा कहीं न होता बट जस्ट बीकोज ओफ रॉंग रिडि अब अब आपुन कड़े दर गुर्वर ये तो है विश्वास घट वायचा घरी गिले वर पुल्ना डगमागाईचा अब रेत सालू होता चालू होता में गेक दिवा साही चरित्र पन मी बापुन कड़े दिला होता माजा मंझे तेवा बापु अध्या वरती हर्योम करून लिहुँण दिलेला कि में अध्या अध्या अध्यारत चाल चरित्र दिला होता थिया वयला कि देचा वरतीवीशा वरती हर्ती लिखुन है कि माजा बहुग अधिकान वालो परि लेकर से निगतिततेवाओ मंझे इसा मला वटले कि मी असाच है कि मी हाँ देव मला दर गुरुवारी शिका होतो है दर गुरुवारी सांगतो है पन माझा का यह वरती विश्वाज बसाद ले और बापु नी महाँ एटी एकदम बरो-बर मटले पन तेवा ही मला कहड़न होती कि माझा साथी बापु नी पूडे है पुडे ही आजुन काई तरी लिओं ठेवला होता सो मी जातो है प्रवाज में हड़ोडो बापुन वरती श्रद्धा घट्ट जाली आज एवड़ान वर्शान पसना मंजे बापुन मंजे मुला ते चीडी चा पायला खेचून आंता तसा मला आंड त्यानी माझा जवत त् अधिक अधिक वाड़तत जाते असा एक अही दिवस नस्तो कि तेचा शिवाय अपलेला मंजे बापु भक्तन आसा जातना है कि अपलेला बापु नाहिये करू अपले आयुशा मदे सतत तेचा नामस्मुरंट असता जानी सतत तो अपलेला सोबत असतो और अड़े सेम होतो मैंजे बापु नी मुळात ते कधिस माजा मनतना काडला होता पड़ मी एवडे वर्षय जात होतो और मला कलड़ पन नहीं कि माजा मनतना ते सगे चुकी चे विचार कधी निगुन गेले में कधी नॉर्मल जालो हे पन मला कलड़न होता बट हाँ ये रियालाइजेश खुब नंतर वर्षय नी जाला किती ओव माजा नंतर लक्षय तली कधी-कधी समझन और उमगन है दोन गोश्टी आसता तस्ता उमगन जेव प्रकार होता तो मला त्या नंतर जाला तो असा चाथ आपला बापु आपले नकलत बरेश्य गोश्टी कर दसतो अपले आयुश् अनुबह होता जो में तुम्चा सर्वान बरोबर शेयर केला पाकी हर्यों श्री राम अंबद्या ना था समय